Guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. TNPL 2023 का नौवां मुकाबला लाइशा कोवई किंग और चेपॉक सुपर गिलीज के बीच में खेला जाने वाला। बहुत ही कमाल का ये मुकाबला होने वाला है क्योंकि दोनों टीमों के बल्लेबाज बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, गेंदबाज भी अच्छे फॉर्म में, दोनों टीमें बहुत ही अच्छा इस TNPL में कर रही हैं। तो ऐसे में आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ क्योंकि हम करने वाले हैं इस कमाल के मुकाबले की बात, आपको बताएंगे कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, पिच रिपोर्ट, फैंसी टीम के साथ साथ बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना है, स्किप बिल्कुल भी मत करना। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हो। शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो एनपीआर कॉलेज ग्राउंड डिंडीगुल में ये मुकाबला खेला जाने वाला है, जहां पर आखिरी के दो मुकाबले खेले गए हैं। एक मुकाबला अभी चल रहा है, वीडियो शूट होने तक एक हो चुका है और उसमें हमने देखा किस तरीके से यहाँ के विकेट ने गेंदबाजों को फेवर किया। ट्रेची सिर्फ एक सौ उनतालीस बना पाई और आसानी से दूसरी पारी में स्पार्टन ने चेस कर दिया सिर्फ पंद्रह ओवर में ही। तीन चार विकेट भी गिरे थे, मतलब विकेट्स भी ज़्यादा नहीं गिरे, आसानी से चेस भी हो गया। दूसरी पारी में बैटिंग करना यहाँ पर ज़्यादा कंफर्टेबल नजर आ रहा है और स्पिनरों को विकेट मदद कर रही है। पहली पारी में बल्लेबाजी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। एक बार फिर से यहाँ एक सौ पचास एक सौ साठ के आसपास का टोटल इस मैच में देखने को मिल सकता है और स्पिनर्स हावी होते हुए दिखाई दे सकते हैं। दूसरी पारी में बल्लेबाज हावी रहेंगे। हेड टू हेड बैटल्स की बात की जाए तो आठ मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं। मुकाबला एक जो है एक तरफा है। आठ में से छः चेपॉक सुपर गिलीज की टीम जीती है और दो मुकाबला लाइसा कोवई किंग की टीम जीती है। आइए शुरुआत करते हैं लाइसा कोवई किंग से, इनका प्रीव्यू कर लेते हैं। दो मैच खेले हैं, एक जीते हैं, एक हारे हैं। आखिरी मुकाबला ये एनआरके के खिलाफ हार करा रहे हैं। एक सौ इक्यासी का टोटल इन्होंने बोर्ड पे खड़ा किया था और डिफेंड नहीं कर पाए थे, बॉलर्स बुरी तरीके से फेल हो गए थे। लेकिन उससे पहले इन्होंने एक सौ उन्यासी आईटीटी के खिलाफ डिफेंड किया था, एक सौ दस एक सौ बीस पे ऑल आउट कर दिया था आईटीटी को। तो इनके भी बल्लेबाज बहुत अच्छा कर रहे हैं, खास करके साई सुदर्शन आईपीएल में अच्छा करने के बाद फाइनल में छियानवे बनाने के बाद छियासी पहले मैच में, उसके बाद नब्बे, गजब के फॉर्म में है साई सुदर्शन। एक अलग ही इनका रौद्र अवतार देखने को मिल रहा है। और शाहरुख खान भी अच्छे फॉर्म में है, सुरेश कुमार इनका अच्छा साथ निभा रहे हैं। तो बल्लेबाजी में काफ़ी दमखम है विद साई सुदर्शन। साई सुदर्शन पे डिपेंडेंसी ये एक कंसर्न है टीम के साथ, बड़ा कंसर्न है। साई सुदर्शन अगर जल्दी निकल जाते हैं तो फिर इस टीम के लिए समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। बैटिंग काफ़ी ज़्यादा डीप है। गेंदबाजी की बात की जाए तो इनके पास काफ़ी सारे गेंदबाज हैं और सभी के सभी अच्छा कर रहे हैं, चाहे वो एम सिद्धार्थ हो, एम मोहम्मद हो, जे जे सिलाम्बरसन हो या फिर V Mukesh. Lots of options they have और सभी के सभी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। आखिरी मुकाबले में भले इनके गेंदबाज जो एक्सपोज हो गए थे, लेकिन मोहम्मद सिद्धार्थ ये सब दो दो विकेट लगातार उससे पहले ले रहे थे, तो गेंदबाजी में भी काफ़ी दमखम नजर आ रहा है। अगर बात की जाए टॉप फैंटेसी पिक की तो पहली पिक है साई सुदर्शन, बहुत अच्छे फॉर्म में है। छियानवे फाइनल में किया, उसके बाद छियासी, नब्बे, दो मैचों में दो बड़ी पारियां खेल चुके हैं और आखिरी मीट में सीएसजी के खिलाफ पैंसठ रन बनाया था। इस मैच में इनका बल्ला चल सकता है।
शाहरुख खान पहले मैच में 25 रन 3 विकेट, उससे पहले 41 रन और आखिरी मैच में 17 रन 1 विकेट। नंबर्स चेपॉक के खिलाफ शाहरुख खान के बहुत ही अच्छे हैं, इस वेन्यू पर भी अच्छा करते हैं, तो शाहरुख खान इस मैच में भी हमारी पिक है। सुरेश कुमार आखिरी मैच में 33 किया था, बहुत ही कमाल के बल्लेबाज हैं, ये हमारी तीसरी पिक है एल के की तरफ से। उसके बाद एम मोहम्मद 2 विकेट 3 विकेट हर मैच में ले रहे हैं, आखिरी मैच में भी 1 विकेट लिया था, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और इस मैच में भी ये हमारी पिक है। एम सिद्धार्थ भी बहुत अच्छे फॉर्म में है, काफ़ी कमाल के गेंदबाज है, ये हमारी अगली पिक है एल के की तरफ से। बात की जाए अगर चेपॉक सुपर गिलीज की तो 2 मैच ये लोग खेले और दोनों ही जीत चुके हैं। पहले 217 स्पार्टन के खिलाफ बनाया और बड़ी जीत, बावन रनों की बड़ी जीत दर्ज की, शानदार तरीके से डिफेंड किया। आईटीटी को 120 पे ऑल आउट करके दूसरे मुकाबले में 7 विकेट से मुकाबला जीत लिया और बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही चेपॉक सुपर गिलीज की बहुत ही अच्छी हो रही है। बैटिंग में इनके सभी बल्लेबाज अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि एल के की तरह साई सुदर्शन पे इनकी टीम डिपेंड है, इनके सभी बल्लेबाज अच्छा कर रहे हैं, चाहे वो प्रदेश पॉल हो जो कि पहले मैच में 88 किए थे, नारायण जगदीशन बहुत अच्छे फॉर्म में है और बहुत खतरनाक खिलाड़ी हैं, पिछला साल इनका बहुत अच्छा गया था, ये साल भी अच्छा जा रहा है, आखिरी मैच में 30 प्लस का स्कोर किया था। बाबा अपरजीत भी बैटिंग अच्छी कर रहे हैं, 30-40 करके दे रहे हैं और विकेट्स भी निकाल रहे हैं। संजय यादव काफ़ी कमाल के बल्लेबाज इस टीम के पास मौजूद है, तो बल्लेबाजी में काफ़ी दमखम नजर आ रहा है। वहीं गेंदबाजी की बात की जाए तो बाबा अपरजीत जो है बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी भी अच्छी कर रहे हैं, लगातार विकेट चटका रहे हैं। और उसके अलावा विजू अरुल अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, सिलाम्बरसन अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, रॉकी बहल अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। Lots of option also they have, इनके पास भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। उसके अलावा हरीश कुमार, राहिल शाह भी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, आखिरी मुकाबले में इन दोनों को दो दो विकेट मिला था। तो इनके सभी के सभी गेंदबाज 7-8 ऑप्शन है और सभी के सभी अच्छे फॉर्म में, सभी के सभी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। बात की जाए इनकी तरफ से टॉप फैंटेसी पिक की तो नारायण जगदीशन पहली पिक है, 35 आखिरी मुकाबले में किया था और इस वेन्यू पर सिर्फ 14 पारियों में 646 रन बना चुके हैं, इनका फेवरेट मैदान है और सामने जो टीम है एलके के खिलाफ, उनके खिलाफ सिर्फ 6 पारियों में 210 बना चुके हैं, तो सामने वाली टीम भी फेवरेट है। नारायण जगदीशन हमारी पहली पिक, बाबा अपरजीत दूसरी पिक, 46 रन एक विकेट आखिरी मैच में, उससे पहले 29 रन 2 विकेट, 45 रन 1 विकेट। इस वेन्यू पर सॉरी एलके के खिलाफ सात पारियों में, सिर्फ सात पारियों में 313 रन बना चुके हैं और 5 विकेट ले चुके हैं। इस वेन्यू पर भी अच्छा करते हैं, तो बाबा अपरजीत हमारी अगली पिक है। संजय यादव 55, 54, 31, ये नंबर जो है सीएसजी के खिलाफ, चेपॉक के खिलाफ है इनके, सॉरी एलके के खिलाफ है इनके, एलके के खिलाफ ये भी बहुत ही अच्छा खेलते हैं और इस वेन्यू पर 12 पारियों में 399 रन बना चुके हैं। तो ये हमारे अगले पिक है संजय यादव। राहिल शाह ने आखिरी मुकाबले में 2 विकेट लिया था, अच्छी गेंदबाजी करी थी और इस मैच में भी कर सकते हैं। हरीश कुमार हमारे पांचवी पिक है, आखिरी पिक है, बारह रन दो विकेट आखिरी मैच में, सात पारियों में 10 विकेट इस वेन्यू पर ले चुके हैं और सिर्फ 5 पारियों में 9 विकेट एलके के खिलाफ ले चुके हैं। इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं। बात कीजिए अगर हमारी फैंटेसी टीम की, तो हमारी फैंटेसी टीम के कैप्टन है साई सुदर्शन, वाइस कैप्टन नारायण जगदीशन, आप रिवर्स भी कर सकते हो और बाबा अपरजीत को भी कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई किया जा सकता है, ये भी एक बेहतरीन विकल्प हो सकते हैं। आइए अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों को याद दिला दूं कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर मैच से एक डेढ़ घंटे पहले फाइनल प्रेडिक्शन, फाइनल टीम दी जाती है, टॉस, मैच, सेशन, मेरा दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं वो कवर किए जाते हैं। टी ट्वेंटी ब्लास्ट भी चल रहा है तो वो भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही कवर किया जा रहा है, तो इसलिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है ताकि आपको ये सारी अपडेट्स मिलती रहे टाइम टू टाइम। अगर वीडियो मिस भी होती है तो वहाँ पर अपडेट आता रहता है, तो फटाफट हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है चेपॉक सुपर गिलीज की टीम जीत सकती है। जी हाँ, according to me Chepauk Super Gillies may be the winner of this match. बाकी ये मेरा एनालिसिस है, मैं तो हमेशा से कहता हूँ सुनो सबकी करो अपनी। ये सारा ओवरव्यू देखने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है, आपका एनालिसिस क्या कहता है, वो ज़्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. धन्यवाद।